चाइना में मटेरियल सस्ता इसलिए बनता है क्योंकि वहां पर जो सही तरीके से Business को करें ना तो आप आसानी से स्केल अप कर सकते हैं। लेकिन पहले दुनिया में Business को बड़ा करने का सबसे आसान तरीका है। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज जिस विषय पर हम बात करने वाले ना, ये उन सभी बिजनेसमैन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेटअप लगाना चाहते हैं। उनके मन में हमेशा एक उद्देश्य होता है कि एक छोटी सी Factory लगाऊंगा और मटेरियल सप्लाई करना शुरू करूंगा और धीरे धीरे अपने Business को स्केल अप करके एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री क्रिएट करूंगा। तो आज हम बात करेंगे लेबर का झंझट खत्म, outsourcing करो और Business बढ़ाओ। फ्रेंड्स, मैं इस बात को गहनता से इसलिए भी जानता हूं क्योंकि जब मैंने भी अपनी Business की जर्नी शुरू की थी ना, तो मुझे भी लगता रहा एक छोटा सा Business सेटअप लगाएंगे, मैन्युफैक्चरिंग करेंगे और माल बेचना शुरू करेंगे। और धीरे धीरे मुझे समझ में आया कि ये सही तरीका नहीं है। तो स्मॉल स्केल Business ओनर ऐसा क्या करे कि वो अपनी इंडस्ट्री को बड़े स्केल पर बहुत आसानी से सेट भी कर सके और कुछ ही वर्षों में एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री का मालिक बन जाए। उसके लिए ज़रूरी है कि लेबर का झंझट खत्म हो जाए, क्योंकि प्रोडक्शन में सबसे बड़ा झंझट है वो लेबर से संबंधित है। क्योंकि लेबर के मैनेजमेंट में अगर आप एक बार घुस जाते हैं ना, तो आप अपने Business में कभी भी प्रोडक्शन पर गहनता से फोकस नहीं कर पाते, Sales एंड Marketing नहीं कर पाते, फाइनेंस एंड मैनेजमेंट नहीं कर पाते और Business स्मॉल स्केल पर ही अटक कर रह जाता है। तो आज हम समझेंगे हम ऐसा क्या करें कि हमें लेबर का मैनेजमेंट ना करना पड़े और आसानी से Business को स्केल अप भी कर पाए। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि स्मॉल स्केल Business होता क्या है, जहां पर manufacturing, sales and marketing, management and finance एक ही व्यक्ति को मैनेज करना पड़ता है। और ज़्यादातर स्मॉल स्केल Business में ऐसा ही होता है कि Business का ओनर ही इन सभी चीज़ों को मैनेज करता है। मैन्युफैक्चरिंग की बात करूं तो रॉ मटेरियल परचेज हो गया, प्रोडक्शन हो गया, पैकेजिंग हो गया, ये सारा का सारा काम एक ही पर्सन करता है, या उससे रिलेटेड टीम होती है जो छोटा सा उसने सेटअप बनाया हुआ है, Factory में एम्प्लॉयज़ रखे हुए हैं, लेबर रखी हुई है, उनके साथ दिन भर माथापच्ची करके वो यही काम करता रहता है, जिसकी वजह से Sales एंड Marketing के लिए उसके पास बहुत कम समय बचता है। वो offline marketing, online marketing, retail, wholesale, dispatch, इन सभी चीज़ों में अटका रह जाता है, क्योंकि यहाँ पर सारा का सारा समय मैन्युफैक्चरिंग में कंज्यूम होता है और उसके पास इस Sales एंड Marketing को फोकस करने का समय नहीं बचता, जिसकी वजह से वो हमेशा इस बात पर आश्रित रहता है कि कैसे मैं अच्छे बायर ढूंढ पाऊँ जिनके लिए मैं प्रोडक्शन करूँ। अच्छे बायर नहीं है तो प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं हो पाता, प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं है तो लेबर हमारे पास ज़्यादा नहीं है और लेबर के मैनेजमेंट में हम फंसे रह जाते हैं। दूसरा, मैनेजमेंट से लेकर टॉप से लेकर बॉटम तक का सारा का सारा मैनेजमेंट उसी के हाथ में होता है। वो खुद ही ओनर होता है, खुद ही मैनेजर होता है, खुद ही फाइनेंस देखता है, खुद ही बैंकिंग देखता है, खुद ही Marketing एंड Sales देखता है, खुद ही अपना Factory का सेटअप देखता है, या अगर होता भी है तो एक दो एम्प्लॉयज़ अपने साथ रखे होते हैं टीम में और सेकंड लीडरशिप के जरिए वो काम कर रहा होता है। और फाइनेंस में भी वो हमेशा फंसा रहता है, जैसे फंड्स कैसे मैनेज करना है, बिलिंग करनी है, लिक्विडिटी को कैसे मैनेज करना है, इन सभी चीज़ों में फंसा रहता है। उसके पीछे सबसे बड़ा कारण क्या है कि प्रोडक्शन सेटअप छोटे होने की वजह से वो लेबर से डायरेक्ट इंटरेक्ट होता है और लेबर से इंटरेक्ट होने की वजह से जो मैनेजमेंट है वो ठीक तरीके से चल नहीं पाता। यही कंपैरिजन अगर हम एक स्मॉल स्केल Business और लार्ज स्केल Business में देखें ना, तो हम समझ पाएंगे कि क्यों एक स्मॉल स्केल Business ओनर को मैन्युफैक्चरिंग ना करके outsourcing करना चाहिए, ताकि वो लेबर के मैनेजमेंट में, लेबर के झंझट में फंसे ही ना। और जब फंसेगा ही नहीं तो उसका माइंड एक ही चीज़ को फोकस करेगा, Sales एंड Marketing. दुनिया में Business को बड़ा करने का सबसे आसान तरीका है कि Sales एंड Marketing पर फोकस करें। जितनी ज़्यादा सेल होगी उतना ज़्यादा टर्नओवर होगा, जितना टर्नओवर होगा उतना ज़्यादा प्रोडक्शन की ज़रूरत पड़ेगी। और जब आपके पास बहुत अधिक Sales होगी तो बड़े से बड़े मैन्युफैक्चरर, बड़े से बड़े सप्लायर आपके लिए जॉब वर्क पर काम करने के लिए तैयार होंगे, आपके लिए सप्लाइंग चेन बनने के लिए तैयार होंगे, आपके लिए वेंडर के रूप में काम करने के लिए तैयार होंगे। यही बात एक स्मॉल स्केल और लार्ज स्केल Business में डिफरेंस को बताती है कि स्मॉल स्केल Business में जब हम स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो क्या होता है और लार्ज स्केल Business में लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो क्या होता है। फ्रेंड्स, अपने माइंड से ना इस, इस ऑब्स्टेकल को बिल्कुल निकाल देना कि यार मैं मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रहा हूं तो मैं आगे कैसे बढ़ूंगा। यहाँ तक कि दुनिया की बड़ी से बड़ी कंपनी भी डायरेक्ट मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रही है, वो बहुत सारी चीज़ों को आउटसोर्स करती है, क्योंकि उनको पता है कि अगर वो उन चीज़ों की मैन्युफैक्चरिंग करने में लग जाएगी तो कहीं ना कहीं उनको स्केल अप नहीं कर पाएंगी। बड़े से बड़े ब्रांड, बाटा, लिबर्टी, उषा जो फैन बनाती है कंपनी, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स बनाती है, पैनासोनिक, सैमसंग, नोकिया, शाओमी, इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो ऐसी हज़ारों कंपनी हैं जो अपना प्रोडक्ट खुद नहीं बनाते, outsourcing कराते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास जो पूरा का पूरा फोकस है वो Sales पर है, ब्रांड पर है। Sales एंड ब्रांडिंग पर फोकस होने की वजह से उनके पास Sales का वॉल्यूम ज़्यादा आता है, वॉल्यूम ज़्यादा आने की वजह से वो outsourcing करते हैं बाकी स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरर से या लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरर से। अगर आप एक स्मॉल स्केल Manufacturing Unit चलाते हैं ना, तो क्यों आपके पास एक लिमिटेड स्पेस है, आपके पास ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग सेटअप है, आपका जो सेटअप है ना वो एडवांस नहीं है, मतलब, अ, सी एन सी बेस्ड नहीं है या कंप्यूटराइज नहीं है या ऑटोमेटेड नहीं है, जिसकी वजह से आपकी मैन्युफैक्चरिंग में जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर होता है उसकी क्वांटिटी कम आती है और फिनिशेस बहुत अच्छे नहीं आते हैं। ठीक है, और क्या प्रॉब्लम होती है? लेस नंबर of लेबर। आपके पास थोड़ी सी लेबर है और वो हमेशा दादागिरी चलाती है आपके ऊपर, कि उनको पता है कि अगर हम काम नहीं करेंगे तो साहब तो वैसे ही लटक जाने वाले हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट क्या है? लो कंट्रोल एंड मैनेजमेंट। आपका कंट्रोल एंड मैनेजमेंट जो है ना वो लो इसलिए हो जाता है कि आपके पास लेबर कम है, आप उन्हीं के मैनेजमेंट में फंसे रहते हैं, आप Business की growth के मैनेजमेंट से संबंधित कोई काम ही नहीं करते हैं, है ना। और क्या होता है?
लीकेज of रिसोर्सेज। अब आपके पास जो रिसोर्सेज हैं, मैंने आपको एक पिछले वीडियो में बताया था, अगर आपने नहीं देखा तो वो ज़रूर देखें कि भाई कैसे हम अपने Business का सेटअप बनाएं। और वहाँ पर क्या है, आपका जो रिसोर्सेज हैं वो लीकेज होना शुरू हो जाते हैं। जैसे लेबर है वो चोरी कर रही थी क्योंकि कंट्रोल एंड मैनेजमेंट आपके हाथ में ठीक से नहीं है। उसके अलावा लैक of कैपिटल होती है, क्योंकि आपके पास सेल कम है, इसीलिए तो आप प्रोडक्शन स्मॉल स्केल कर रहे हैं। अगर आपके पास सेल बहुत बड़ी होगी तो आप प्रोडक्शन तो आसानी से बड़ा कर लेंगे, क्योंकि सेल से ही Business आने वाला है। यहाँ पर क्या होता है, कैपिटल का अभाव होता है। आप बड़ी सेल क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि बड़ा बजट Marketing पर खर्च नहीं कर पा रहे, और बड़ा बजट Marketing पर इसलिए नहीं खर्च कर पा रहे क्योंकि आपके पास लैक of कैपिटल है। उसके बाद लिमिटेड फैसिलिटीज देते हैं आप अपने एम्प्लॉयज़ को, जिसकी वजह से उनकी जो एफिशिएंसी है वो कम होती है। Lack of manuals and trainings. एक स्मॉल स्केल Business ओनर ना कभी भी अपनी स्किल को, जो लेबर है उसको स्किल्ड नहीं बनाता। उसकी जो अनस्किल्ड लेबर है उनके पास ना तो किसी तरह का कोई मैनुअल है, मालिक के सारे सैंपल चेक करता है, उन्हीं को पास करता है या रिजेक्ट करता है, और वहाँ पर किसी तरह की कोई ट्रेनिंग नहीं दी जाती जिसकी वजह से वो अपनी एफिशिएंसी को बढ़ा सके। लेकिन यही बात अगर हम लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में करेंगे तो स्पेस बहुत बड़ा होता है। मटेरियल प्रोक्योरमेंट, मटेरियल रखने से लेकर मटेरियल डिस्पैच से लेकर मटेरियल पैकेजिंग से लेकर मटेरियल प्रोडक्शन से लेकर उनके पास बहुत बड़ा लार्ज स्पेस होता है। एडवांस मैन्युफैक्चरिंग सेटअप होता है, जो मशीनरीज एंड टूल्स हैं वो इतनी एफिशिएंट होते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन कर सकें। जब प्रोडक्शन ज़्यादा होगा ना तो जो फिक्स कॉस्ट है और वेरिएबल कॉस्ट है वो उनको कम पड़ने वाली है। मैंने एक वीडियो बनाया था कि भाई अपने Business में सेलिंग प्राइस बढ़ाए बिना हम प्रॉफिट कैसे बढ़ाएं, वो इसी वीडियो को कोरिलेट करता है, उसको आप ज़रूर देखें। अगर लार्ज स्केल होगा, एडवांस मैन्युफैक्चरिंग सेटअप होगा, तो आप कम समय में ज़्यादा प्रोडक्शन कर पाएंगे, और कम समय में ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे तो आपकी कॉस्ट of प्रोडक्शन कम आएगी। इसके अलावा लार्ज नंबर of लेबर होती है, जहां पर लेबर का मैनेजमेंट पूरा सिस्टमेटिक तरीके से होता है। किसी भी लेबर को ये पता है कि अगर मैंने ज़्यादा कुछ गड़बड़ की तो मालिक मेरे को आउट कर देगा या जो सुपरवाइजर है मुझे आउट कर देगा Factory से, जिसकी वजह से वो पूरे मैनुअल्स के अकॉर्डिंग ही चलते हैं। बाकी सभी लेबर्स के हिसाब से ही अपने Business के सिस्टम को डेवलप करके रखते हैं, अपना जॉब प्रोफाइल मेंटेन करते हैं। हाई कंट्रोल एंड मैनेजमेंट, क्योंकि लार्ज नंबर of लेबर आपके पास है तो आपके पास सुपरवाइजर है, आपके पास मैनेजर है, आपके पास टीम मैनेजर है, आपके पास असिस्टेंट मैनेजर हैं, आपके पास वो लोग हैं जो उन लेबर को मैनेज कर रहे हैं। मतलब एक तरह से पूरा डिपार्टमेंट of मैनेजमेंट आपके पास है, जिसकी वजह से आपका ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल आपके प्रोडक्शन पर रहता है। यूटिलाइजेशन of रिसोर्सेज, अब यहाँ पर क्या होता है, जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं ना, वो 100% यूटिलाइजेशन of रिसोर्सेज करते हैं। जैसे आपके पास स्मॉल स्केल है, ऑर्डर नहीं है तो Factory बंद पड़ी है, या काम नहीं हो रहा, प्रोडक्शन नहीं हो रहा, जिसकी वजह से फिक्स खर्चे तो चलते जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने पिछली वीडियो में बताया था, जरूर देखना उस वीडियो को। तो यूटिलिटी of रिसोर्सेज 100% होता है। बैकअप of कैपिटल होता है, कभी भी रॉ मटेरियल खरीदना है, मान लीजिए Sales के पैसे नहीं आ रहे हैं, या और किसी तरह से नया मशीन सेटअप लगाना है, किसी मशीन को एडवांस करना है, नई टीम को हायर करना है, बैकअप of कैपिटल बहुत अच्छा होता है, जिसकी वजह से सारे के सारे डिसीजन वो क्विकली लेते हैं और वो स्केल को बहुत आसानी से बढ़ा सकते हैं। उसके अलावा मॉडर्न फैसिलिटीज़ अपने स्टाफ को देते हैं, जैसे वहाँ पर पूरा एयर कंडीशनिंग है, वेंटिलेशन है, मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं, तो ये सारी फैसिलिटीज़ उनको मिलती हैं जिसकी वजह से उनकी एफिशिएंसी बढ़ती है। एडवांस मैनुअल एंड ट्रेनिंग होती है, रेगुलर Sales की ट्रेनिंग होती है, Marketing की ट्रेनिंग होती है। ऐसे ही रेगुलर बड़ी स्केल कंपनी में, लार्ज स्केल कंपनी में प्रोडक्शन की भी ट्रेनिंग होती है। प्रोडक्शन एक्सपर्ट्स आते हैं, मशीनरी एक्सपर्ट्स आते हैं जो उनको मशीन को सही तरीके से यूज़ करना बताते हैं। रॉ मटेरियल एक्सपर्ट्स आते हैं जो बताते हैं कि रॉ मटेरियल को कैसे यूज़ करें कि कम से कम रॉ मटेरियल लगे, ज़्यादा प्रोडक्शन हो उतने ही मटेरियल में, जिसकी वजह से लार्ज स्केल सेटअप होने की वजह से उनका कॉस्ट of प्रोडक्शन जो होता है वो लो होता है और आपका जो कॉस्ट of प्रोडक्शन है वो हाई होता है। और हाई और लो होने की वजह से आप कभी भी इनके प्राइस को बीट नहीं कर पाते। वो कहते हैं कि चाइना में मटेरियल सस्ता बनता है, ऐसा नहीं है। चाइना में मटेरियल सस्ता बनता है ये डेफिनेशन अधूरी है। चाइना में मटेरियल सस्ता इसलिए बनता है क्योंकि वहां पर जो Labour cost है ना वो एफिशिएंट है। ऐसा नहीं है कि ज़्यादा लेबर है सस्ती लेबर है, लेबर सस्ती नहीं है, लेबर ज़्यादा एफिशिएंट है। एक ही तरीके के काम को लगातार करते करते उनके हाथ या उनका अनुभव इतना बेस्ट हो जाता है कि वो कम समय में ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं, जिसकी वजह से प्रोडक्शन कॉस्ट घट जाती है। हाँ, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अगर आप सही तरीके से Business को करें ना तो आप आसानी से स्केल अप कर सकते हैं। लेकिन पहले स्टार्टिंग के दौर पे आप मैन्युफैक्चरिंग में फंस जाएं, आप Labour Managment में फंस जाएं, आप रॉ मटेरियल प्रोक्योरमेंट में फंस जाएं, तो उससे बढ़िया क्या है, आप हंड्रेड परसेंट फोकस करें Sales पर, Marketing पर, प्रमोशन पर, ब्रांड बिल्डिंग पर, और ऑर्डर ज़्यादा से ज़्यादा रिसीव करें। जब ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर आपके पास होंगे तो अच्छे से अच्छे मैन्युफैक्चरर, अच्छे से अच्छे वेंडर्स, अच्छे से अच्छे सप्लायर आपके सामने हाथ जोड़कर खड़े होंगे कि सर आप हमें ऑर्डर दीजिए। इसके लिए करना क्या है, how to start outsourcing. अगर आप outsourcing करना भी चाहते हैं ना तो उसका एक तरीका है। सबसे पहले सर्च करें वो मैन्युफैक्चरर जो बी टू बी सप्लाई करते हैं। देखिए दो तरह के मैन्युफैक्चरर हैं, एक वो मैन्युफैक्चरर ज़्यादातर डायरेक्ट मटेरियल कंज्यूमर तक पहुंचाता है, वो कभी भी आपको बेस्ट प्राइस देने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि उसको सेलिंग प्राइस के बारे में नॉलेज है और प्रॉफिट के बारे में वो अच्छे से जानता है। लेकिन एक मैन्युफैक्चरर ऐसा है जिसका काम ही बी टू बी सप्लाई है, मतलब या तो वो अपने डीलर्स को मटेरियल देता है, डिस्ट्रीब्यूटर को मटेरियल देता है, या होलसेल में मटेरियल को सेल करता है बहुत नॉमिनल मार्जिन पर। आपको ऐसे मैन्युफैक्चरर सर्च कर रहे हैं जो बी टू बी सप्लाई आपको मटेरियल दे सके। उसके बाद विजिट देयर प्रोडक्शन सेटअप, उनका प्रोडक्शन सेटअप देख कर आओ कि कितना लार्ज नंबर of मैन्युफैक्चरिंग वो कर रहे हैं जिसकी वजह से उनकी कॉस्ट कम है, या वो उस कॉस्ट पर दे पा रहे हैं जिस कॉस्ट पर आप बना भी नहीं पा रहे हैं, मतलब उसमें उनका प्रॉफिट भी है और आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट उससे ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि आपका प्रोडक्शन कम है। तो उनका सेटअप भी देख के आओ। इससे दो फायदे आपको होंगे। एक तो आपको ये भी पता लगेगा कि भविष्य में जब आप सेटअप लगाएंगे तो आपको कैसे अपने Business सेटअप को तैयार करना है, प्रोडक्शन सेटअप को तैयार करना है, ताकि आप भी उस विजन को हासिल कर सकें। दूसरा फायदा क्या होगा, आप ये समझ पाएंगे कि अब, अब हम किस व्यक्ति से मटेरियल ले रहे हैं जो भविष्य में बड़े ऑर्डर्स को भी हमें फीड कर पाएगा। उसके बाद Ask for the price list, उनसे उनके प्रोडक्ट की प्राइस लिस्ट लें, या आपने जो सैंपल दिए उन सैंपल्स को डिज़ाइन कराने के बाद उनके प्राइजेज लें कि इतनी इतनी क्वांटिटी में ऑर्डर करता हूँ तो मेरा कितना प्राइस होगा। और एक बात फ़ायदा आपको और भी होगा, जितना पैसा आप इन्वेस्ट करने जा रहे हैं Manufacturing Unit पर, उतना पैसा आप इन्वेस्ट कर सकते हैं Sales पर, ब्रांडिंग पर, प्रमोशन पर, Marketing पर, मैनेजमेंट पर, अपने आप को डेवलप करने पर, अपने सेटअप को तैयार करने पर, है ना, जिसकी वजह से आप बहुत अधिक अच्छे से कम पूंजी में भी बड़ा Business कर सकते हैं। उसके बाद place an order with advance. आपको क्या करना है, अब आपको अपने मैन्युफैक्चरर्स को, जो, जो सप्लायर आपके हैं, उनको कुछ एक ten percent, twenty percent, thirty percent, up to fifty percent आपको देखना है आपका बायर एंड सेलर के बीच में क्या अंडरस्टैंडिंग है जिसमें वो तैयार होता है। आप उसको एडवांस दें, एडवांस देने के बाद ऑर्डर लगाएं। आप भी क्या करते हैं अपनी Factory में, पहले मटेरियल बनाते, उसके बाद बेचने के लिए सप्लायर के रूप में, सेलर के रूप में आप बायर्स को ढूंढना शुरू करते हैं या क्लाइंट्स को ढूंढना शुरू करते हैं। तो आपका प्रोडक्शन जैसे आप खुद करते हैं वैसा किसी दूसरे की Factory में हो रहा है। अब ज़रूरत है आपको फोकस करने की Sales एंड Marketing पर। उसके बाद get material and supply to your buyers, अपने बायर्स को मटेरियल सप्लाई करें। फोकस करें Sales एंड Marketing पर। जितना ज़्यादा Sales एंड Marketing पर आप फोकस करेंगे उतने ज़्यादा नंबर of ऑर्डर्स आपके पास होंगे, और जितने ज़्यादा नंबर of ऑर्डर्स आपके पास होंगे उतने ज़्यादा सही तरीके से आप अपने सप्लायर से बार्गेनिंग भी कर पाएंगे, बेस्ट प्राइस पर मटेरियल भी ले पाएंगे, और सप्लायर भी चाहेगा कि इस कंपनी के साथ मैं जुड़ जाऊं। और एक दिन आप उसी Business को outsourcing करके लार्ज स्केल तक ले जाएंगे, और लेबर की प्रॉब्लम से बचते हुए जब आप खुद बड़े लेवल पे अपना सेटअप लगाएंगे तो आपको पता लगेगा कि उस समय जो Labour Managment की प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम मैनेजमेंट की होती है, वो प्रॉब्लम प्रोडक्शन की होती है। उसको मैनेज करने के लिए लोग भी आपके पास होंगे, और जब लोग आपके पास होंगे तभी आप Business को बेहतर तरीके से बिल्ड कर पाएंगे। फ्रेंड्स, जो भी बात मैंने आपको बताई है ना, ये मैंने आपको अपने Business अनुभव के आधार पर बताई है। मैंने स्मॉल स्केल ज्ञान ओवरसीज कंपनी से शुरू किया, आज मेरी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड पूरे हिंदुस्तान में नंबर of शोरूम्स में डील करती है। मैन्युफैक्चरिंग हम लोग करते हैं, सप्लाई हम लोग करते हैं, एक्सपोर्ट हम लोग करते हैं। कोई थ्योरेटिकल नॉलेज मैंने आपको यहाँ पर नहीं दी है। ज़रूरत है तो ये बातें सीख कर समझने की, अपने Business में इंप्लीमेंट करने की। फिर भी यदि आपके मन में Business से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो मुझे अभी के अभी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। हम आपके क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से पढ़ते हैं और हमारी टीम ये डिसाइड करती है कि कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो बहुत सारे लोगों को सपोर्ट कर सकते हैं। इसीलिए अपना प्रश्न जरूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr.amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।